क्या आपके पास भी एक एलेक्ट्रिक कार है और बैटरी फास्ट चार्ज करनी है चलिए जानते हैं सर्वोटेक 30 किलोवाट DC चार्जर से EV बैटरी को फास्ट चार्जिंग करने का प्रोसीजर क्या है DC चार्जिंग की केबल AC चार्जर से थोड़ी हेवी होती है तो उसका ध्यान रखे गन कनेक्ट करते ही डिस्पले पर ग्रीन चार्जिंग बटन पर टैप करते ही आपके सामने दो आप्शन आएंगे RFID कार्ट या फिर QR कोड RFID कार्जिंग करने के लिए कार्ड को इस रीडर पर टैप करें और Servotech Charger आपकी कार्ज से कनेक्ट करके BMS के अनुसार चार्जिंग शुरू कर देगा सिंपल चार्जिंग बन करने के लिए ब्लू सेटल बटन पर टैप करें और फिर से RFID कार्ड को रीडर पर टैप करें चार्जिंग बन सिंपल QR कोड से चार्ज करने के लिए Servotech EV Charging Mobile अप्लिकेशन से QR को स्कैन करें आप Charging Duration सेलेक्ट या स्किप करके अप में Green Start बटन पर टैप करें और चार्जिंग शुरू हो जाएगी उसी तरह से बन करने के लिए अप में Red Stop बटन पर टैप करें और चार्जिंग बन ध्यान रखिए वालेट में बैलेंस खतम होते ही चार्जिंग बंध हो जाएगी इसमें आप कितनी परसंटेज तक बैटरी चार्ज करनी है, कितनी देर तक चार्ज करनी है, काफी कुछ कस्टमाईज कर सकते है Connectivity के लिए सभी Chargers 4G Card, LAN और Wi-Fi enabled है Grid से Supply Cut हो जाने पर सभी Chargers में बिलिंग के लिए 15 मिनट्स बैटरी बैक अप है 30 किलो वाट के DC Chargers दो मॉडल्स में अविलेबल है, with और without cabinet तो EV चलाएं और Environment और पैसे दोनों बचाएं ऐसे ही EV और Solar related वीडियो देखने के लिए ServoTech से जुड़े रहें